So hi everyone, welcome to my channel. जो HTET है हमारा जो दिसंबर में होने जा रहा है उसके लिए देखेंगे हम, जो कि हो सकता है आपका टू और थ्री दिसंबर को हो। उसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी है। तो अभी आपके पास ऑलमोस्ट ट्वेंटी डेज़ मान के चलो आप, जिसमें आप टेन डेज़ तो छोड़ ही दो, टेन डेज़ तो आप रिवीजन करोगे तो ही आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो अच्छी होगी। जैसे कि आपने इसमें कैसे मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि आपने प्रिपेयर किया है that you prepare your HTET syllabus, आपने जैसे सीडीपी की है, you prepare your CDP, ठीक है। सीडीपी की जैसे कि आपने जो थर्टी मार्क्स की है, तो जो दस दिन बचेंगे उसमें तो हमें सिर्फ इसका रिवीजन करना। अगर रिवीजन अच्छा नहीं करेंगे, जो हमने कंटेंट गेन किया है उसका रिवीजन अच्छे से नहीं करेंगे तो हमारा आउटकम अच्छी नहीं आएगी। तो इसको दस दिन को तो छोड़ ही दो, तो दस दिन का प्लान है हमारे पास, ठीक है। दस दिन ही मान के चलो, दस दिन तो रिवीजन के ही छोड़ दो। सो दस दिन में जो सीडीपी आपने की है, सीडीपी आपने की है उसको रिवाइज़ करने का तो टाइम है दस दिन के बाद, लेकिन जो सीडीपी आपने की उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो स्टार टॉपिक है उनको अभी रिवाइज़ करो। स्टार टॉपिक को रिवाइज़ करके डेली का वन आवर अब आप सीडीपी को देने लग जाओ। वन आवर में आपने एक टॉपिक सीडीपी का किया, उसको रिवाइज़ किया, देन उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए। तो ये बेस्ट टेक्निक है कि आप जब एक टॉपिक करके एक टॉपिक करके आप उस पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाते हो तो वो बेस्ट माना जाता है, ठीक है। ये सीडीपी का था। अब सीडीपी के बाद जो हमारा आता है वो आ, हिंदी और इंग्लिश करो। सीडीपी हमारा थर्टी मार्क्स का है, ठीक है। वन आवर दोगे, दस दिन का ही प्ला, प्लान है, उसके बाद तो भाई नहीं, ठीक है। फिर आती है हमारी हिंदी। जो हिंदी हमारी आती है भाई, हिंदी पंद्रह नंबर की हिंदी होगी हमारी। सो हिंदी में क्या है भाई, ग्रामर है, ठीक है। ग्रामर के जो कंटेंट है, कंटेंट इन मीन सेंस कि जो रूल है वो रिवाइज़ कर लो। जो अगर आपने नोटबुक बना रखी है, अगर उसमें आपने रूल लिखे हुए हैं, जैसे संज्ञा है, कारक है, क्रिया है, वाच्य है, जिसके भी रूल आपने लिखे हुए हैं उसको रिवाइज़ कर लो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, बस एक घंटा आप इसको दो, एक घंटा आप इसको दो, ठीक है। हिंदी के बाद आता है आपका इंग्लिश, हिंदी के बाद आता है आपका इंग्लिश। तो इंग्लिश फिर, इंग्लिश फिर कितने मार्क्स की है, इंग्लिश भी हमारी फिर से, इंग्लिश जो है हमारी फिफ्टीन मार्क्स की है। सेम इंग्लिश की वीडियो देखें, nisha mam को मैं प्रेफर करूँगी, मैराथन है उनकी दो, ठीक है, मैराथन देखें और उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लें इंग्लिश के, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। उसके बाद आता है दस नंबर की जीके आती है, दस की मैथ आती है। सो तो दस की जीके आती है और दस की मैथ आती है। जीके के लिए भी I must say that for GK For G K watch one marathon, okay, one marathon for G K and watch it in ten days. दस दिन के अंदर ही देख लो भाई, दस दिन के बाद तो रिवीजन करना है। तो रिवीजन प्रीवियस ईयर के कर लो, जो एच एस एस सी के प्रीवियस ईयर रिपीटेड क्वेश्चन है उनका कर लो, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना। इसमें भी आपको मैराथन देखनी है। जीके के बाद आता है भाई मैथ का। मैथ का जिनका मैथ, जिन्होंने मैथ आता है भाई वो तो कर ही लेंगे ईजिली, लेकिन मैथ के लिए आप मैथ के लिए भी एक मैराथन देख सकते हो जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की होगी, उससे आपको टाइप पता चल जाएगा कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है। तो जो वहाँ पे उन्होंने फॉर्मूला यूज़ किया गया है उससे आप अपना ईज़िली वो मेथड यूज़ करके सोल्व कर दोगे। नहीं भी होता है तो मैथ पे ज़्यादा अब फोकस मत करो, मैथ प्रैक्टिस से आता है, ठीक है। उसके बाद आता है रीजनिंग। रीजनिंग जो है भाई हमारा, रीजनिंग मोस्टली रीजनिंग के फाइव क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आप अटैम्प्ट ईजिली कराओगे, फाइव क्वेश्चंस आप ईजिली अटैम्प्ट कर दोगे, ठीक है। लेकिन फाइव क्वेश्चन क्या होते हैं, आ, कुछ इस टाइप के होंगे जो आपको आ, उसका मेथड पता होगा सोल्व करने का तभी होंगे, ठीक है। जैसे कोई कोई हार्ड मेथड भी हो जाता है, लेकिन कोडिंग डिकोडिंग ये इजी मेथड है जो आप कर लोगे, लेकिन कुछ हार्ड मेथड है जो आप एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो रीजनिंग के भी, तो आप इजीली कर दोगे, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारा नाइन्टी कॉमन जो है उसका, ठीक है। तो कॉमन में तो आपको सिर्फ मैराथन देखनी है भाई, कुछ ऐसे मैंने जो बताए हैं उनके सिर्फ मैराथन देखो, ठीक है। कॉमन में सिर्फ मैराथन देखो। कॉमन नाइन्टी नंबर का हमारा हो चुका है, ठीक है। नाइन्टी का कॉमन जो हमारा होता है वो हो चुका है। तो नाइन्टी में से अगर आप यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जैसे नहीं है, नाइन्टी में से आप अगर अपना आ, मान के चलो लेस टू लेस और मोर टू मोर, आप मान के चलो आप सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी के बीच में रह जाते हो, ठीक है। मतलब आप इतने इसमें स्कोर कर जाते हो कॉमन पार्ट में, तो वेल इनफ है आपके लिए, क्योंकि आपका जो पार्ट आता है ना भाई, जो नेक्स्ट पार्ट आता है आपका सब्जेक्ट, उसमें भी आपको किसी किसी बच्चे का कॉमन ही इतना होता है कि उसे सब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन जिनको ज़रूरत पड़ती है, जैसे साइंस, साइंस में क्या है भाई, साइंस में केमिस्ट्री, ठीक है, फिजिक्स एंड बायो, तीन तीनों आएंगी ये साइंस में। और ये एच एस एस सी ने बोला है कि वो सिर्फ टी जी टी पे टेंथ लेवल तक की देंगे, टी जी टी पे टेंथ लेवल की देंगे वो, ठीक है। लेकिन ये उन्होंने सिर्फ बोला है बोलने के लिए, या वो देंगे वो पता नहीं भाई, ये बहुत हाई लेवल की भी दे देते हैं। लेकिन ये तीनों जो सब्जेक्ट आते हैं आपको वो प्रिपेयर करना पड़ता है सिक्सटी मार्क्स के लिए, ठीक है। सो सिक्सटी में जिसका मेन सब्जेक्ट लाइक मेरा केमिस्ट्री है, तो मान के चलो कि मैंने केमिस्ट्री के क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है, मैंने केमिस्ट्री के क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर लिए, उसमें से कुछ कुछ मैंने फिजिक्स के अटैम्प्ट कर दिए, ठीक है। सो जो ये दोनों में से मिला के मैं कुछ फोर्टी मार्क्स ले आऊँगी तो भी मेरे लिए इनफ है, ठीक है। तो ये जो दो है, आपको इसका प्रिपेयर इस तरह करना है कि आपको टेंथ तक की आपने दो सब्जेक्ट ले लेने हैं जो आपके जैसे कि बायो वाले केमिस्ट्री या बायो पढ़ना चाहते हैं या वो बायो या फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं या केमिस्ट्री वाले बायो लेना चाहते हैं फिजिक्स, तो अब वो आप पे डिपेंड है, आप दो चूज़ कर लोगे और उनको आप टेंथ तक की बुक एनसीईआरटी पढ़ लो, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है, सिर्फ यही पढ़ना है आपको। Thank you so much for watching this video.